परसों रात को बड़े मस्जिद के इमाम साहब, अमृतनगर के बड़े मस्जिद के इमाम साहब की लड़की गुजर गई। मैं सभी मुंब्रा के हॉस्पिटल ओनर्स को ये ऑडियो भेजना चाहता हूँ। आठ घंटे इमाम साहब अपनी बेटी को गोद में लिए हॉस्पिटल का दरवाज़ा खटखटा रहे थे। ना किसी ने हॉस्पिटल खोला, ना किसी ने आईसीयू, ना किसी ने ऑक्सीजन दिया और उस लड़की की मौत हो गई। उसके माँ के ऊपर क्या गुजरी होगी, उसके बहन के ऊपर क्या गुजरी होगी, शायद उसका अंदाज़ा आपको नहीं है। सुबह उस बहन का पाँच बजे मुझे मैसेज आया, इसका मतलब कि वो रात भर सोई नहीं होगी कि हमें न्याय चाहिए। मुझे बुरा इस बात का लग रहा है कि जिस शहर ने आपको पाला पोसा, बड़ा किया, आपको शोहरत दी, आपको इज्जत दी, आपको पैसा दिया, उस शहर को जब ज़रूरत है तो आपने हॉस्पिटल बंद करवा दिया। ये बहुत बुरी बात है। अच्छे वक्त में तो सभी साथ देते हैं, लेकिन उम्मीद ये है कि बुराई में जब अंधेरा छाया हुआ है तब हॉस्पिटल, हर हॉस्पिटल चालू रखना चाहिए। मैं आज आपको जितेंद्र आव्हाड होने के रिश्ते में, नाते में, आपसे मैंने बहुत लाड़ प्यार मोहब्बत से बातें की है। पिछले दस बारह साल सालों में हमारा जो संबंध हुआ है उसमें हम बहुत याराना रखते थे अपने आप में, पर यह अच्छी बात नहीं कि आपने हॉस्पिटल बंद करवा दिया। कल सूरज निकलेगा, कल अंधेरा दूर होके उजाले की तरफ हम जाएंगे। फिर आपको क्या लगता है, आपका हॉस्पिटल ऐसे ही शुरू होने दूंगा? हजारों हजारों मुसीबत खड़ी कर दूंगा। अगर आपको लोगों की जान की कीमत नहीं है तो फिर आपकी चिंता हम क्यों करें? लोग मर रहे हैं, आईसीयू नहीं है पूरे शहर में, लोगों को और भी बहुत सारी बीमारियां हैं, उसके लिए कोई इलाज नहीं है और आप डॉक्टर्स मजा ले रहे हैं। वजह कोई भी हो, लेकिन मेरे शहर को मुझे संभालना चाहिए। बुराई के वक्त में अंधेरा जब फैला हुआ है तो मेरा हाथ उनको, उनके आंसू पोंछने के लिए तैयार होने चाहिए। उनके जब वो आज दुख में है, जब वो आज किसी अगर मसले में फंस जाते हैं, कोई बीमारी हो जाती है, तो मैं उनको बचा लूँगा।
ये काम परवरदिगार ने आपके हाथ में सौंपने के बाद अगर आप उसका सही इस्तेमाल नहीं करते हो तो इसको क्या समझना चाहिए? ये आपको अच्छा लगे ना लगे, लेकिन मैं सख्त शब्दों में कहना चाहता हूँ कि हॉस्पिटल शुरू कर दो। वजह मत बताओ मुझे, कोई वजह बताने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप हॉस्पिटल शुरू कर दो। हम बैठेंगे, साथ में बैठेंगे, जो भी मुसीबतें हैं उसमें से रास्ता निकालेंगे, लेकिन आप हॉस्पिटल शुरू कर दो। और अगर आप हॉस्पिटल नहीं शुरू करेंगे करोगे तो जनता की तरफ से मुझे आवाज़ उठाना पड़ेगा। और फिर आपको मालूम है कि जो आदमी कोविड को न घबराते हुए जनता के लिए जनता के बीच में जाता था, वो शायद ही किसी से अब डरेगा। तो आप ये काम करिए, हॉस्पिटल शुरू कर दीजिए। इतनी ही दोनों हाथ जोड़ के आपके पास मैं विनती करता हूँ।